हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GS CAPSULE में। आई होप आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है हम अपने इस चैनल के माध्यम से रेगुलर स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। तो उसी संबंध में मैं एक हिंदी की सीरीज चला रहा हूँ ro aro के लिए, यूपी पुलिस constable के लिए और upsssc की जो भी परीक्षाएं होती हैं उसके लिए। उसमें हम डेली अलग अलग टॉपिक से पचास प्रश्न देखते हैं। तो उससे पहले मैं इसके चार पार्ट अपलोड कर चुका हूं, तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर वो देख सकते हैं। samanya hindi के नाम से प्लेलिस्ट है। आज हम paryayvachi shabd, जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लगभग हर परीक्षा में इससे एक या दो प्रश्न आपको जरूर मिलेंगे। ro aro में टोटल लगभग छह टॉपिक हैं, उसमें आपका पर्यायवाची भी एक टॉपिक है, तो वही देखते हैं। पहला प्रश्न है, इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। यहाँ पर आपको रेगुलर ऐसे ही स्टडी मटेरियल हम प्रोवाइड कराते रहते हैं। पावक किसका पर्यायवाची है? तो पावक आग का पर्यायवाची है, ठीक है, आग का, अग्नि का, ऑप्शन ए। पावक अग्नि का पर्यायवाची है। इसके अलावा कौन कौन से पर्यायवाची हैं? अनल है, देखिए अनल याद रखिएगा, अनल आग का है। अगर आपको दिख जाए अनिल, ठीक है, अनिल, तो ये हवा का पर्यायवाची होता है, ठीक है, अनिल हवा का पर्यायवाची है। इसके अलावा आग, कृशानु, दव, हुताशन, वैश्वानर आदि, ठीक है। तो दव से ही आपने देखा होगा दावानल भी एक शब्द बनता है, दावानल यानी जंगल में लगने वाली आग, दावानल। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में कौन सा शब्द हवा का पर्यायवाची नहीं है? तो देखिए अनिल है, मारुत है, पवन है, अनल नहीं है। अनल किसका है? अनल आपका आग का पर्यायवाची है। अगर और बात करें तो अनिल, मारुत, पवन, वायु, समीर, बयार, वात, नभप्राण, ये थोड़ा नया शब्द है, मृगवाहन आदि हवा के पर्यायवाची हैं। आग के हमने ऊपर देख लिए। आगे चलते हैं, हवा के लिए paryayvachi shabd है, तो हवा के लिए क्या क्या है आपका? इसमें होगा आपका अनिल, ऑप्शन ए। अनल आपका आग का है। अनंग देखिए बहुत पूछा जाता है, अनंग बताता हूं आपको, काफी इंपॉर्टेंट है। अनंगपाल नाम का एक राजा भी भारत में हुए हैं। ये आपका कामदेव का पर्यायवाची होता है, ठीक है, कामदेव। इसके अलावा देखिए एक बहुत और पूछा जाता है इससे, पुष्प धनवा, ठीक है, पुष्प धनवा, ये भी याद रखिएगा, काफी आता है पुष्प धनवा, ये भी आपका कामदेव का ही पर्यायवाची है। आगे आएंगे तो वहां पर मैं आपको और डिटेल में बताऊंगा और क्या क्या पर्यायवाची है। अभी आप दो याद रखिए, कामदेव और पुष्पधनवा आपके अनंग मतलब कामदेव के पर्यायवाची हैं, अनंग और पुष्पधनवा, ठीक है। हवा के हमने ऊपर देख ही लिए। अगला देखते हैं, इनमें से शत्रु का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो अरि तो होता है, रिपु भी होता है आपका, बैरी भी होता है, तो लेकिन अहि नहीं होता। देखिए अहि किसका पर्यायवाची है? ये सर्प का पर्यायवाची होता है, ठीक है, सर्प का। शत्रु के पर्यायवाची आप देख सकते हैं, अहि सांप का paryayvachi shabd है, अरि, रिपु, बैरी ये सभी शत्रु के पर्याय हैं। दुश्मन भी एक होता है आपका, दुश्मन।
आगे चलते हैं, दिए गए विकल्पों में से सुधा का समानार्थी शब्द कौन सा है? तो सुधा बोला जाता है आपका अमृत को, ठीक है, अमृत, ऑप्शन सी। अमृत का, का एक बहुत फेमस पूछा जाता है पीयूष, ठीक है, पीयूष भी काफी आता है। इसके अलावा सुरभोग, सुरभोग भी काफी ऑप्शन में हमें देखने के लिए मिलता है, ठीक है। नीचे देख लेते हैं, तृष्णा मतलब होती है प्यास आपकी। सुधा का समानार्थी शब्द अमृत है। नीर शब्द जल का पर्याय है। अमृत के अन्य पर्यायवाची आपका सोम, सुधा, अमीय, पीयूष, मधु और सुरभोग। देखिए ये रहा सुरभोग, बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं, स्थिर शब्द का पर्याय क्या है? तो स्थिर मतलब जो हिले ना अपनी जगह से, तो यानी अडिग। इसके अलावा स्थिर शब्द के अन्य पर्याय क्या है? निश्चल, दृढ़, स्थायी और स्थावर, ठीक है। स्थावर का विलोम बहुत आता है, ठीक है, स्थावर का विलोम बहुत पूछा जाता है, मैं बता देता हूं आपको। यह होता है आपका जंगम, जंगम, ठीक है, स्थावर का विलोम याद रखिएगा जंगम। आगे चलते हैं, समुद्र का paryayvachi shabd. देखिए समुद्र हो गया, बादल हो गया, इसके पर्यायवाची दो के बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, तो इसमें पर्यायवाची आपको मिलेगा अर्णव, ठीक है। अर्णव एक बहुत फेमस आपके वो न्यूज एंकर भी हैं, अर्णव गोस्वामी जी, तो अर्णव जो है वो आपका समुद्र का पर्यायवाची है। इसके अलावा आपका नदीश, वारीश, नीरनिधि, पारावर, रत्नाकर, रत्नाकर इंपॉर्टेंट है, अवधि, उदधि और सिंधु, ये सभी आपके किसके पर्यायवाची हैं? समुद्र के। तुंग का पर्यायवाची क्या होता है आपका? ऊंचा, उन्नत, गगनचुंबी, उच्च, लंबा आदि। अगला, वाजी शब्द का पर्यायवाची क्या है? तो वाजी आपका क्या होता है? घोड़े को बोला जाता है। देखिए घोड़े के पर्यायवाची बहुत आते हैं, एक तुरंग इसका बहुत पूछा जाता है, तुरंग, ठीक है। तुंग देखिए ऊंचा था, तुरंग होता है आपका अश्व, हय होता है, घोटक होता है, वाजी होता है, ठीक है। यहां पर आप देख सकते हैं घोटक, घोड़ा, हय, वाजी, तुरंग और रविसुत, ये भी इंपॉर्टेंट है, रविसुत। मार शब्द का paryayvachi shabd क्या है? तो मार है आपका अनंग का, और अनंग का मैंने बताया था किसका होता है अनंग? कामदेव का। इसके अलावा मैंने और क्या बताया था आपको? पुष्प धनवा। आप नीचे आप पढ़ेंगे, कई सारे और भी दिखाएंगे देंगे। अनंग का आशय कामदेव से है। इसके अन्य paryayvachi shabd हैं कौन कौन से? मनमथ, मदन, रतिपति, कुसुमेश, मनसिज, मकरध्वज, कंदर्प, मीनकेतु। कंदर्प बहुत आता है, कंदर्प भी याद रखिएगा, मीनकेतु आदि। इनमें से मदिरा या शराब शब्द का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो देखिए जो अमी है, अमी आपका होता है अमृत, ठीक है, अमी होता है आपका अमृत। ये एक तरह से अमी और अमृत से आप याद रख सकते हैं, अमी और अमृत दोनों अमृत के ही पर्यायवाची हैं। नीचे आप पढ़ सकते हैं, सुरा हो गया मधुरा का, मद हो गया, शराब हो गया, सोम रस हो गया और मधु हो गया। मधु आपका शहद का भी है वैसे। अमृत, अमी, पीयूष, सुधा और अमीय, शहद का देख सकते हैं आप, पुष्परस, मधु, आसव रस और मकरंद।
बोध शब्द का समानार्थी शब्द कौन सा है? तो ये है आपका अनुभूति। मुझे इसका बोध हो गया यानी अनुभूति हो गई। सब इंस्पेक्टर में पूछा गया, देखिए constable का पेपर आ रहा है, इस तरीके के प्रश्न उसमें पूछे जाएंगे। दिए गए विकल्पों में से बादल का, देखिए मैंने आपसे कहा था बादल और समुद्र ये दो बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, का समानार्थी विकल्प कौन सा है? तो देखिए इसमें होगा द, अम्बुद। अंबुज नहीं होगा, अम्बुद होगा, ठीक है। अंबुज जो है ये आपका किसका है? कमल का। जलज भी ये भी कमल का है, नीरज भी कमल का है, इसके अलावा सरोज भी आपका कमल का होता है, राजीव भी आपका कमल का होता है, पंकज भी आपका कमल का होता है। पंकज को तो आप याद रख सकते हैं, पंक मतलब होता है कीचड़ और कमल आपका कीचड़ में ही खिलता है। तो आपका जो अम्बुद है, अम्बुद आपका बादल का paryayvachi है, अंबुज आपका कमल का paryayvachi है। इनमें से एक शब्द बैल का paryayvachi नहीं है, उसे चयनित कीजिए। तो बैल का कौन सा नहीं है? तो अश्म। अश्म देखिए बैल का नहीं किसका है? अश्म जो होता है आपका पत्थर के लिए यूज किया जाता है या फिर कभी-कभी पर्वत के लिए भी इसे यूज करते हैं, ठीक है। बाकी वृषभ, गो और बलिवर्द, बलिवर्द इंपॉर्टेंट है, बलिवर्द नया शब्द है थोड़ा सा, ये आपका बैल का paryayvachi है। धन का मतलब क्या होता है? तो धन का मतलब अगर देखेंगे तो अर्थ, ऑप्शन बी। इसके अलावा संपत्ति, योग आदि, जबकि अंक का अर्थ आपका क्या होता है? अध्याय, चिन्ह और संख्या। दिए गए विकल्पों में से दूध का पर्याय नहीं है, तो कौन सा नहीं है? दुग्ध तो है, गोरस भी है, पेय भी है, अमी है आपका किसका है? अमी है आपका अमृत का है। इसके हमने और कौन से देखे थे? सुधा देखा था, पीयूष देखा था, ठीक है, अमी देखा था। आगे चलते हैं, जीवनोदक, हाँ ये देखिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जीवनोदक भी बहुत पूछता है। अमीय दूध का पर्याय नहीं है बल्कि है अमृत का पर्याय है। अमृत के अन्य पीयूष, सुधा, जीवनोदक इत्यादि हैं, जबकि दुग्ध, पेय और गोरस ये आपके दूध के paryayvachi हैं। कौन सा शब्द तरक्की का पर्याय नहीं है? तो तरक्की आपका विकास होता है, वृद्धि होती है, उन्नति। अपकर्ष मतलब ये उत्कर्ष का आपका क्या है? ये vilomshabd होता है उत्कर्ष का। निम्नलिखित में कौन सा शब्द जंगल का paryayvachi नहीं है? तो जंगल का वन होता है, विपिन होता है, दाव और अरिणी। तो देखिए अरिणी कोई जंगल का, अरण्य जंगल का होता है, ठीक है, अरण्य, अरिणी मत देखिएगा, अरण्य जंगल का paryayvachi होता है। तो आपका ऑप्शन बी यहां पर ठीक होगा। दिए गए विकल्पों में से जंगल का समानार्थी शब्द कौन सा है? सुनसान, कस्बा, नगर और अरण्य। देखिए जो मैंने आपको बताया था अरण्य। इसके अलावा देखिए विपिन, कानन, अटवी, कांतार और वन, ये आपके जंगल के अन्य paryayvachi हैं। अगला, इनमें से एक शब्द घोड़ा का paryayvachi shabd नहीं है, तो घोड़ा का क्या नहीं है? अश्व, देखिए मैंने बताया था अश्व होता है घोड़े का, अश्व। अश्व क्या था आपका? पत्थर या प्रस्तर।
इसके लिए यूज किया जाता है। घोटक, सैंधव, तुरंग है, वाजी, ये सभी घोड़े के पर्यायवाची हैं। सैंधव भी बहुत फेमस है, सैंधव भी काफी आता है। तुंग मैंने बताया था, तुरंग आपका घोड़ा होता है, हमने पहले प्रश्न में देखा था तुंग। तुंग मतलब क्या होता है? उच्च या ऊंचा। गंगा का पर्यायवाची नहीं है। देखिए गंगा, यमुना, सरस्वती, ये ही काफी पूछता रहता है बार बार, तो गंगा का नहीं है, भागीरथी तो है आपका, सुरसरी है, मंदाकिनी, अवतरणी इसका पर्यायवाची नहीं है, ठीक है, अवतरणी नहीं है। गंगा के देख लीजिए, भागीरथी, मंदाकिनी, सुरसरी, विष्णुपदी, देवनदी, जहानवी और सुरसरिता। कौशल का पर्यायवाची नहीं है, तो दक्ष होता है कौशल का, कुशलता होता है, पटुता होता है, जहाँ आपने सुना होगा वाक पटु एक शब्द आता है, वाक पटुता यानी जो बोलने में कुशल होता है, तो कौशल का पर्यायवाची पटुता भी है। अभ्यागत देखिए इसका पर्यायवाची नहीं होता, ये अतिथि के लिए ज्यादातर यूज किया जाता है, ठीक है, अतिथि के लिए। क्रोध का पर्यायवाची है, तो क्रोध का आपका क्या है? अमर्ष, अमर्ष आपका क्रोध का पर्यायवाची होता है। वैमनस्य आपका क्या है? शत्रुता, ठीक है, और भीति आपका होता है डर। आपने एक मुहावरा भी सुना होगा, आई थिंक ओछे की प्रीति बालू की भीति, इस तरीके से एक एग्जाम्पल है, मुहावरा है। संताप दुख का पर्याय है, तो संताप का मतलब क्या होता है आपका? दुख। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कमल का पर्यायवाची नहीं है? तो अरविंद है, शतदल है, सरसिज है, अमीय किसका है मैंने आपको बताया था, ये अमृत का पर्यायवाची है। बाकी इस कमल के मैंने आपको ऊपर सब बता ही दिए हैं। तोयज, तोय, देखिए तोय जो शब्द है, तोय, अंबु, ये सभी पानी के पर्यायवाची होते हैं, ठीक है, पानी के। तभी देखिए अंबुज जो है, अंबुज इसीलिए बोला जाता है अंबुज कमल को, ठीक है, याद रखिएगा। तो अंबु पानी का पर्यायवाची है। दिए गए विकल्पों में से ऐषणा का समानार्थी शब्द चुनिए। बहुत अच्छा प्रश्न है, देखिए ऐषणा का समानार्थी शब्द होता है आपका अभिलाषा, ऑप्शन ए। निम्नलिखित में से कौन सा अतुल का समानार्थी शब्द नहीं है? अतुल मतलब जिसकी तुलना ना की जा सके, तो अनुपम हो गया, अनोखा हो गया, अपूर्व हो गया। तो देखिए अनल मैंने आपको बताया था, अनल किसका पर्यायवाची है हमारा? आग का। आगे, निम्नलिखित में से कौन एक घर का पर्यायवाची है? तो घर का पर्यायवाची आपका होता है अयन, ठीक है। इसके अलावा अनिकेत होता है, निकेतन होता है, माफ कीजिए, निकेतन होता है, गेह होता है, ग्रह होता है, भवन, सदन, आगार, आयतन, आवास, निलय, धाम, ये सभी आपके घर के पर्यायवाची हैं। उसकी शिकायत पूर्णतया सही थी। पूर्णतया मतलब अक्षरक्षा, अक्षरक्षा ये आपका सही शब्द है। अतः शब्द का समानार्थी पहचानिए, तो अतः का क्या होगा आपका? अतएव, ठीक है, अतएव। निम्नलिखित में से एक शब्द आम का पर्यायवाची नहीं है, तो अति सौरभ तो है।
सहकार भी है, रसाल भी है। देखिए अंबु मैंने आपको बताया था, अंबु और तोय, ये दो आप जरूर रट लीजिए बिल्कुल। अंबु और तोय बहुत पूछता है। तोयज और अंबुज, देखिए यहीं से कमल निकला है आपका, अंबुज और तोयज। तोयज इसलिए कमल को बोला जाता है, अंबुज भी कमल को बोला जाता है। इन दो शब्दों से ही मिलकर आपका कमल निकला है। तो अति सौरभ, सहकार, रसाल, आम्र, फल श्रेष्ठ, अमृत फल आम के paryayvachi shabd है। अंबु आपका जल का paryayvachi shabd है, तो अंबु प्लस तोय जरूर याद रखिएगा। भिन्नार्थक शब्द का चयन कीजिए। तो पावक हो गया आपका अग्नि, अनल हो गया अग्नि, कृशानु हो गया आपका अग्नि, अनिल आपका किसका है? हवा का। तीसवां देखते हैं, नीचे दिए गए शब्दों में से कौन सा शब्द अग्नि का पर्याय नहीं है? तो अग्नि कृशानु है, हुताशन है, वहनी है, आपका अनिल किसका है? हवा का paryayvachi है। अनल आपका आग का होता है। आप नीचे पूरे पढ़ सकते हैं, बहुत सारे हैं। वायु सखा भी काफी तेज है, इंपॉर्टेंट है, ये भी काफी पूछता रहता है। आसक्ति का पर्याय क्या है? तो आसक्ति का पर्याय होता है आपका अनुरक्ति, ऑप्शन बी ज्यादा बेहतर ऑप्शन है। आविर्भाव का समानार्थी शब्द क्या है? तो आविर्भाव का समानार्थी शब्द है आपका अवतरण, अवतरण। और आविर्भाव का आपसे क्या पूछता है? vilomshabd भी बहुत पूछता है, वो होता है आपका तिरोभाव। ठीक है, आविर्भाव का तिरोभाव होता है vilomshabd. आसक्ति शब्द का अर्थ क्या है? तो आसक्ति हमने बात करी थी, क्या होता है आपका? अनुरक्ति या फिर अनुराग, ऑप्शन ए। देखिए इसमें R O R O S I वगैरह के सबके क्वेश्चन है, तो आपकी तैयारी काफी अच्छी इसमें हो जाएगी। हुताशन आपका अग्नि का हो गया, जन्मदात्री आपकी कौन हो गई? माँ हो गई। पिक प्रिय आपका क्या होता है? आम। ठीक है, कौन सा शब्द आंख का paryayvachi नहीं है? चक्षु होता है, द्रग होता है, अक्षी है, लोचन है। ठीक है, ये काफी इंपॉर्टेंट है, लोचन भी। अतुल आपका लेके नहीं है, अतुल तो अनुपम का जिसकी तुलना ना की जा सके उसका है। तो अतुल क्या और देख लीजिए, अनुपम है, अप्रतिम, अप्रतिम मराठी वगैरह लोग काफी यूज करते हैं। अद्वितीय, अपूर्ण, निरुपम या फिर बेजोड़। आंख का देखिए नेत्र, नयन, चक्षु, लोचन, द्रग, अक्षी और विलोचन। चश इंपॉर्टेंट है, चश अंबक भी नया शब्द है, ये दोनों आप याद कर लीजिए, चश और अंबक ये आपके आंख के paryayvachi हैं। आकाश का paryayvachi shabd नहीं है तो गगन है, अंबर है, नभ है। अवनी किसका है? अवनी है आपका धरती का paryayvachi, पृथ्वी का। ठीक है, आगे चलते हैं। कौन सा शब्द अंधकार का paryayvachi नहीं है? तो आपका तम, अंधेरा, तिमिर, अमावस्या। देखिए अमावस्या कोई अंधकार का paryayvachi नहीं होता, अमावस्या तो एक घटना है आपकी, खगोलीय घटना होती है। इसके अलावा अंधेरा, तम, तिमिर, अंधियारा, तमस, ये सारे आपके अंधेरे के paryayvachi हैं। अनल का paryayvachi आपसे पूछा है, हमने बात की थी, अनल आपका क्या होता है? अग्नि होता है। अनिल क्या होता है? ये आपका हवा होता है। और इसके अलावा आग हो गया अग्नि का, पावक, धूमकेतु, दहन, ज्वाला, हुताशन, कृशानु भी हमने देख लिया एक बार आ चुका है। जातदेव, वैश्वानर, थोड़ा जातदेव अब नया शब्द एक निकल कर आया।
निम्नलिखित में से कौन सा एक अनाथ का paryayvachi नहीं है? तो अनाथ का आपका बेसहारा हो गया, यतीम हो गया, निराश्रित जिसका कोई आश्रय ना हो, तो और ये आपका अनाड़ी जो शब्द है ये आपका अनाथ का paryayvachi नहीं है। अर्क के लिए बेमेल शब्द पहचानिए, तो अर्क के लिए बेमेल शब्द है आपका अंतर, ठीक है। बाकी अफवन, काल, सूर्य, अर्क के ये सभी मेल शब्द हैं। निम्नलिखित में से कौन कंधा का समानार्थी है? तो कंधे का समानार्थी क्या है आपका? अंश। अंश का मतलब क्या हुआ? जैसे किसी चीज का ये अंश बचा हुआ है, भाग हो गया। अंशु का मतलब होता है आपका किरण, ये भी आता रहता है बहुत। किरण, अश्रु मतलब आपके आंसू, ये तो आपका आंसू का क्या है, तत्सम शब्द भी है, ये भी याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द, और एक चीज और थोड़ा, जो कंधा है, कंधे का आपका तत्सम बहुत पूछा जाता है, इसका तत्सम होता है आपका स्कंध, ठीक है, स्कंध तत्सम शब्द, ये याद रखिएगा, पूछता रहता है। तो स्कंध आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, स्कंध, भुजमूल और मोढ़ा, ये आपके कंधे के paryayvachi shabd हैं। तत्सम मैंने बता दिया, स्कंध। निम्न में से कौन शब्द शत्रु का समानार्थी है? तो इसमें शत्रु का समानार्थी कौन सा होगा? तो अराती। अब देखिए उन्होंने शब्द कितने अच्छे बनाए हैं, लेखपाल का 2008 वाला जो पेपर था उसका प्रश्न है, अराती, आरती, आरती। तो देखिए इसमें अराती याद रखिएगा, वर्तनी भी देख लीजिए, अराती, ये आपका शत्रु का समानार्थी शब्द है। शत्रु का समानार्थी शब्द अराती है, जबकि आरती विशेष रूप से ईश्वर की आराधना से संबंधित है। आर्त का आशय कष्ट या दुख से होता है, ठीक है, आर्त का मतलब आपका क्या होता है? कष्ट। इसके अलावा शत्रु के क्या होगा? दुश्मन, बैरी, अरि, रिपु, अमित्र और विपक्षी। लेकिन अराती भी हमें याद रखना नया शब्द है। मुद्रिका का paryayvachi क्या होगी? तो मुद्रिका का paryayvachi आपका क्या होगा? मुद्रिका होती है आपकी अंगूठी, ठीक है, अंगूठी। इसके अलावा अंगूठी के और क्या होते हैं आपके? अंगुलिका, छाप, रिंग, वलय और मुंदरी, ठीक है, मुंदरी भी इंपॉर्टेंट है। अनुपम का paryayvachi क्या होगा? अनुपम का होगा अपूर्व, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। दर्प का paryayvachi क्या है? दर्प देखिए ये आर ओ आर ओ में भी आई थिंक आया था, 2021 में भी ये किसी एग्जाम में आया है, मेरे एग्जाम में ही था। तो ये अहंकार के लिए यूज होता है दर्प, ठीक है। दर्प का paryayvachi shabd अहंकार है। अहंकार के अन्य paryayvachi अभिमान, मद, घमंड, दंभ भी बहुत आता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, दंभ, ठीक है। हो सकता है आपसे दर्प की जगह इस बार दंभ पूछ ले, तो दंभ होता है आपका अहंकार। अनल किसका paryayvachi shabd है? तो अनल आपका अग्नि का paryayvachi shabd है। अगर आ जाए अनिल तो ये किसका है आपका? वायु का। जल के मैंने दो बहुत इंपॉर्टेंट आपको बताए हैं, अंबु और तोय।
अनल का paryayvachi shabd अग्नि है। इसके अलावा अग्नि, वहनी, पावक, वायु, सखा, दहन, तपन, दव, गिरवी। तो जो भी देखिए नए शब्द आपको दिख रहे हैं, मैं बार बार इसलिए पढ़ दे रहा हूँ, कुछ नए शब्द हैं तो आप याद कर सकते हैं। सांप बहुत आता है, सांप का भी। अही, कहरी, अरुण शिखा, शार्दूल, तो सांप का paryayvachi आपका है अही, ठीक है। कहरी, शार्दूल, शार्दूल आपका होता है शेर, ठीक है, माफ कीजिए शेर या सिंह का paryayvachi आपका होता है शा-, आपका शार्दुल। इसको केहरी भी बोलते हैं, आपने दुर्गा माँ की आरती में भी सुना होगा, केहरी वाहन राजत, तो उसमें लिखा रहता है ये केहरी। सांप के बाकी देखते हैं, अही, व्याल, भुजंग, पवनाग, विषधर, पन्नग, सारंग, मणिधर, उरग। उरग मतलब जो पेट के बल चलता हो। केहरी तथा शार्दुल सिंह के paryayvachi हैं, ठीक है, मैंने दोनों आपको बताया था। केहरी आप माँ दुर्गा की आरती से याद रख सकते हैं, उसमें आता है ये। आगे देखते हैं, अभिलाषा का paryayvachi क्या नहीं होगा इसमें से, तो क्या नहीं होगा आपका अभिलाषा? कामना होता है, इच्छा होती है, लालसा होती है, अनिच्छा इसका vilomshabd हो गया एक तरह से, ठीक है। आप देख सकते हैं कामना, लालसा, इच्छा, आकांक्षा, उत्कंठा, तृष्णा, मनोरथ, चाह इत्यादि। तृष्णा आपका प्यास के लिए भी यूज किया जाता है। उनचासवां देखते हैं, आंख का paryayvachi shabd नहीं है, लोचन है, चक्षु है, दृष्टि है, अक्ष नहीं होता, अक्षी होता है, ठीक है, अक्षी होता है। ऑप्शन सी हमारा यहां पर यह नहीं होगा। अक्ष का अर्थ क्या होता है आपका? धुरी, ठीक है। हमारा लास्ट प्रश्न देखते हैं, वन, वन का शुद्ध paryayvachi चुनिए, तो अरण्य, अर्णव, अर्णव तो मैंने आपको बताया था, अर्णव किसके लिए यूज होता है? अर्णव आपका समुद्र का paryayvachi है, ठीक है, समुद्र का। विपन, विपन नहीं होता, विपिन होता है। कटक भी नहीं होता, तो अरण्य आपका यहाँ पर बिल्कुल ठीक शब्द है। कटक किसका है आपका? सोने का। कनक भी सोने के लिए यूज होता है, इसके अलावा हिरण्य भी सोने के लिए यूज होता है। एक वन का कांतार भी याद रखिएगा, कांतार, ये भी काफी ऑप्शन में बहुत आता है कांतार, ठीक है, इसको भी याद रखिएगा। जितने देखिए मुझे याद रहते हैं अपने एग्जाम के, वो मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो यही देखिए आज के हमारे 50 प्रश्न थे, आपने लगभग 50 से ज़्यादा ही प्रश्न आपको इसमें सीखने के लिए मिले होंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तब तक अपनी तैयारी आप करते रहिए, मैं आगे ऐसे वीडियो और लाता रहूँगा। मेरी तरफ से आप सभी को ऑल the very best.